So, hello friends, मैं विजराहुल तिवारी and विज मैं यूट्यूब चैनल टेक्निकल रहुल तो दोस्तों यहाँ पर आप में से काफ़ी सरी लोगों का कमेंट आ रहा था Realme 6 के सभी फीचर्स के बारे में यहाँ पर वीडियो बनाने के लिए वैसे उबराल अगर देखा जाए तो हमारे चैनल पे काफ़ी सरी वीडियो अबलेबल हैं आलरेडी जिसमें मैंने Realme 6 के सभी फीचर्स के यहाँ पर कन्फर्म किया है लेकिन आप लोगों में सकाफ़ी सरी लोग बोल रहे थे कि उन सभी फीचर्स को यहाँ पर डिटेल में कवर करने वाला हूँ कि क्या कुछ फीचर्स आपको यहाँ पर Realme 6 में मिलने वाले हैं और यह स्मार्टफोन आपको कितने प्राज तक यहाँ पर इंडिया में देखने के लिए मिलेगा तो सबसे पहले हम बात कर लेता हैं यहाँ पर इस स्मार्टफोन के सभी डिटेल फीचर्स के बारे में और हम स्टार्ट करते हैं यहाँ पर इस स्मार्टफोन की डिजाइनिंग से यानि इस स्मार्टफोन की बाडी से तो अगर बात करता हूँ इसे smartphone की back side से तो यहाँ पर आपको Realme 6 में इस बार glass का back देखने के लिए मिलने वाला है glossy gradient finishing के साथ में जो back है पीछ एक side आपको देखने के लिए मिलेगा अगर हम बात करते हैं Realme 5 series तक की तो वहाँ तक आपको plastic का back देखने के लिए मिलता था लेकिन इस बार कुछ update आई है जिसे पता चला है कि Realme यहाँ पर अपने body को भी अपने smartphone की body को भी अपग्रेड करने वाली है इस बार तो यहाँ पर आपको एक glossy gradient finishing और जो back है वो यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा अगर बात करते हैं front side की तो center punch hole display DN के साथ में 6.4 inches का एक full HD super remote display आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा इसके साथ साथ अगर बात करता हूँ यहाँ पर इस smartphone के processor के बारे में तो यह चीज already confirm है कि यहाँ पर आपको Mediatek का Helio G90 processor देखने के लिए मिलने वाला है और इसके साथ साथ इसके starting variant से आपको 4GB RAM, 4GB storage यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी तो smartphone काफी better होने वाला है, इसके smartphone के processor के recording, इसके design के according और यहाँ पर इस smartphone के display के according फानली बात करते हैं अगर हम यहाँ पर इस smartphone की camera के बारे में तो यहाँ पर आपको जो camera मिलने वाला है back में, rumor कुछ है आपको Pinta camera यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाला है यहाँ पर जो main sensor दे जाएगा वो होगा 48MP का प्लस इसके साथ 8MP प्लस 2MP प्लस 2MP का आपको camera यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा प्लस एक zoom lens भी extra आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा जिससे जो 4 camera होंगे वो बढ़ करके 5 camera हो जाएगे इसके साथ अगर बात करता हूँ यहाँ पर इस smartphone की battery capacity के बारे में तो यहाँ पर आपको 5000 mh की बड़ी battery मिलने वाली है 20W के VOOC fast charging के साथ में इसके साथ USB Type-C port भी आपको इस smartphone में देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तों यह थे overall features जो कि यहाँ पर आपको Realme 6 में देखने के लिए मिलने वाले है fingerprint sensor अगर हम देखते हैं तो fingerprint sensor rear mounted आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाला है तो overall अगर features की बात करते हैं तो features काफी better आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाले है इस smartphone की अगर price की बात करता हूँ जो की leak होकर क्या आई थी तो इस smartphone की base warranty जिसमें आपको 4GB RAM, 4GB storage देखने के लिए मिलती है वो कुछ आपको 9,900 इंडिया अनुट में देखने के लिए मिल जाएगी इंडिया में दोस्तों अगर इस smartphone की price को और इस smartphone के सभी features को अगर यहां पर देखते हैं और compare करते हैं तो यह smartphone है काफी अच्छा है आप निकल करके आने वाला है और इसके साथ जो smartphone है वो March के महिने में launch होने वाला है अल्रेडी हमारे चैनल पर वीडियो आ चुकी है आज के आई भी कुछ update के बारे में जो कि यहां पर Realme 6 के launch के बारे में थी तो अगर आपने वीडियो ने देखा तो चैनल पर वीडियो अबलेवल है आप जाकर के यहा उससे बता सकते हैं और अगर आपकोई भी यहां पर सवाल है तो आप नीचे वह भी कमेंट कर दीजेगा मैं जरूर से उसका यहां पर reply करने की कोशिस करूंगा तो सब्सक्राइब कर लिजेगा